मुसकार बड़ी बड़ी मैं आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अब शेक शांडिल आप देख रहे हैं खबर अभी तक दो दिन में चार बलतकार की घटनाएं उस हर्याडा में हुई जो हर्याडा डिंगे हांकने के आभा मंदल में स्वर्ग दिखता है वही हर्याडा जहां से बेटी बचा च्राओने सूबे को लगयी है हात्यारों की तलाश में कब तक पकड़ेगी और कितने पड़ीए पकड़ेगी ये कह नहीं सकते हरी आड़ा के चार शेहर पानी पत जिन फरीदाबाद चारों गवाह रियाडा में दरिन्दों का जंगलराज है। पुछ नहीं पता एक रिपोर्ट हर्यारणा के उसी बीटी का गला घोट रही है जिस बीटी की नाम पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नाज चल रहा था उसी बेटी की इज़त असमत आबरू आप के आभा मंडल के भ़वर में लूटी जा रही है आपका वही झूठा आभा मंडल जिसमें हर्याडा स्वर्ग दिखता है असल में हर्याडा बेटियों के लिए नर्क है इसी नर्क में हर्याडा की बेटियों के गलते जिस्म की बद्बू आप तक क्यों नहीं पहुसती है शर्म तो आती है लेकिन बताना पड़ेगा वो सकता है आपको पता भी ना हो नहीं पता है तो सुनो पहला पानी पत एक 11 साल की बच्ची घर से बाहर आई तो पडोस के दो हैवानों को हैवानियत का शिकार दिखी पहले मासूम से रेप की कोशिश की लेकिन जब काम्याप नहीं हो सके तो मासूम को मौत के घाट उतार दिया इसके आगे की कहानी बहुत शर्मिंदगी भरी है लेकिन बताना पड़ेगा मौत मासूम के मरने के बाद इनसान का मुकवटा लगाए एक शैतान ने मासूम से चार घंटे तक रेप किया फिर रेप किया रेप किया और इनसानियत को मर दिया लड़की शाम को कूड़ा डालने गई थी और जब वो कूड़ा डालके वापिस आ रही थी तो उस वक्त उसको घर में बुला लिया किसी बाहने से वो छोटी बच्ची थी और उसकी पहले हत्त्यागर दी और फिर उसके बाद एक आरोपी ने रेप किया है दूसरा जिन पंद्रे साल की लड़की के साथ निर्भया जैसी दरिंदगी हूँ ऐसा टॉर्चर किया गया जिसे बताने की ना तो हम हिम्मत रखते हैं और ना ही आप सुन पाएंगे जिन्द के बूढ़ा खेड़ा गाउ में नहर के पास खूल से लथपत मिला शव पोस्ट माटम के बाद पता चला कि लड़की के साथ वैशिपन की हर हदे पार की गई है हाँ हर हदे पार की गई है जिससे हम बता नहीं सकते जब अधिकारी और सीम साहब जिन्द और पानीपत के दरिंदों को पकड़ने का भरोसा दे रहे थे उसी समय फरीदाबाद में ओफिस से लोट रही एक यूती से चलती कार में गैंगरेब की खबर आ गई यूती ऑफिस से घर लोट रही थी यूती को फरीदाबाद के राजी चौक से सरयाम सब के सामने उठा लिया गया चलती कार में दो घंटे तक गैंगरेब किया गया और चलती गाड़ी से यूती को फिक कर फरार हो गए अधिकारियों और सीम साहिब को एक और वर्दात मिल गई हाँ भरोसा देने के लिए बनातकार के शेहरों में चौथा नाम पंचकुला के पिंजौर का है यहाँ घर के बाहर खेलती एक दस साल की मासूम से पचास साल के हैवान ने वो हरकत की जिसे देकर आसमान ने शर्म की चादर उड़ ली और जमीन का अपने लगी थी इससे जादा बताने में हमें शर्मा रही है उमीद है आपको सुनने में भी शर्मा रही होगी अब रेप की चार घटनाओं से सन पड़ा हर प्रदेश वासी मनोहर लाल खटर से पूस्ता है कि सरकार इतना बता दीजिए हम जीए या मर जाए या वो हैवान मारे जाएंगे जिन पर सियासत महरबान है जिन्द और पानीपत से सत्देव, फरीदाबाद से संजे गुपता, पंचकुला से जैन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट खबरे भी तो ये तमाम दलीले हरियाणा में दी गई है लेकिन उसके बाद ये तस्वीर हम पूचेंगे आप भी पूचेंगे पूरा प्रदेश लोगों से पूच रहा है, खास तोर से सरकार से पूच रहा है, ये चल क्या रहा है और जब आप देना पड़ेगा मुक्किमंतरी मनुहर लाल खटर को बताना चाहिए कि किस तरीके से हरियाडा की बेटियां यहाँ पर सुरक्षित हैं और अगर नहीं हैं तो जिम्यदारी कौन लेगा, सियासत कब तक होगी, कॉंग्रेस बीजेपी के बीच में हरियाडा कब तक जलता रहेगा, हरियाडा की बेटियां कब तक इस तरीके से हैवानों की शिकार होती रहेंगी, ये वो सवाल है जो आपकी जिन्दगी से सुरक्षित होंगी और कैसे सुरक्षित हो सकती, इसी वुद्धे पे बातचीत करेंगे, हमारे साथ तमाम एमान जोड़ गए इस्टूडियम, आप सभी का स्वागत है, कॉंग्रेस से प्रवक्ता है, कॉंग्रेस के धर्मवीर धीर साब, आपका स्वागत है, बीजेपी की प्रवक्ता सुनिता दुगल जी है, आपका भी स्वागत है, इनुलो की प्रवक्ता कुसूम सेलवाल जी है, आपका भी स्वागत है, समाजी कारेकरता सुलक्षडा ब्राम्टा जी है, आपका भी स्वागत है, सभी से शुरुवात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बीजेपी क प्रबक्ता सुनीता दुगगल जी हैं आपकी पहले प्रतिक्रिया उसके बाद हुमारा सवाई यह सोच सोच कर रॉंटे खड़े हो रहे हैं और सरकार की तरफ से जो है वो जैसा की मुख्यमंद्री जी ने भी कहा कि दो जगा पर आरोपी पकड़ लिए गए हैं लेकिन हमें जो है बात खास अब ध्यान देने की वो यह है कि इतनी विभत्स जो है मानसिक्ता जो है उसको हम कैसे बदलें अब हमारी कोशिश ही रहेगी कि हम इस तरफ जो है वो फोकस करें क्योंकि जिस तरह से मानसिक्ता कि अगर आप एक शव को भी नहीं जो है बक्षते हैं अगर आप एक लाश के साथ भी जो है वो दरिंदगी कर सकते हैं तो हम सोच सकते हैं कि समास जो है वो है उत्तरपरदेश में भी उनका गर बिल्कुल पास-पास में है और दस साल की बच्ची है और उसके बाद जो हरकत जो इसमें बताई गई है कि किस तरह से उसने जो एक वुड है वो उसके पार्ट में किस तरह से उसने डाला है तो आप यह सोच के आप एक बार यह देखिए एक बार सोच के देखें इस बात को कि इसमें जो है सरकार का बिलकुल ये सरकार की ये जरूर एक वो बनती है जिम्मेवारी कि हम सक्त से सक्त जो है इसमें कानून लेकर आएं और सक्त से सक्त जो सजा उनको जो है मिले ताकि दूसरों को सबक मिले लेकिन किस तरह की किस तरह की कि जरद नहीं है समाच में सब कुछ करिया ठीक कि समाच दूमीद है कि आप कम सिकम ऐसा मत करिया अपराद मत करिया कि किसी की झीज चन जाए लेकिन फिर भी सरकार को कुछ नहीं करना है ये कब कामने मैंने अविशेक जी जी बिलुकुल नहीं का Coffee सर pod पार ने जैसे कि पहले एक रहतक की बहुत बड़ी वारदात हुई थी उसके अंदर जो साथ उसके अंदर जो कालप्रिट्स थे उनको फांसी की सजा हुई और उनको और निर्भिया कार्ण में भी अगर आप देखें अगर आप एक बार में कहूंगी कि हमारी ये भी एक जिम शर्मिंदा है ना मुर्दा है लेकिन आप बस आप जो लोग टीवी देख रहे हैं खबरे भी तक जो लोग देख रहे हैं खास्तोर से मैला और बेटियां आप उनसे कह दीजिए कि हर्याड़ा में आप सुरक्षित हैं चोटा सा चोटा सा बयान आपके दीजिए आराम से हम आप से कोई सवाल नहीं पूचा है आप डिवेट पे बेटियां आपका सम्मान है आप सरकार में हैं आपको चोटी सी टिपड़ी करती हैं कि हर्याड़ा की जित्ती भी माँ बेहन बेटियां इस डिवेट को देख रहे हैं उनसे कहिए कि आप सुरक्षित क्या पाएंगी कि कह दीजी अगर कह पाएंगे देखिए अभी शेख जी हम शर्मिंदा हैं मैं ये कहूंगी बार बार ये कहूंगी कि हम शर्मिंदा हैं और किस तरह से ये वारदातों को रोके और किस तरह से इन वारदातों के उपर लगाम लगे सरकार की पुर्जोर इस बात के लिए कोशि नहीं कहें पाल जी सरकार जो है अपनी बेटीयों को भरोसा दिलाती है कि हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि इस तरें की वालओं aircraft आनियों अपाटी की दरेंगे थे बड़ी आप पर्टी से बहुनी की प्रहएंगे आपíb में आख डाल कि यह कह पाएंगी कि जो लोग डिबेट देख रिए वो स्रक्षित हैं जी धर्मिर्धिर जी तिपनी करिया अभिशेख जी इस पर टिपनी तो मैं क्या को इतना विभर्स और इतना दर्दनाक जो कांड हुए है पिछले दो तीन दिनों में पूरे प्रदेश मे इसको तो बयान करना भी उसके लिए मेरे पास शब्दी नहीं है इतने इतने गंदे और कैसा घोर कल्यूगा चुका है इसके बारे में तो अभी हमने सोचा भी नहीं था लेकिन अभी एक बड़ा बहुत-बड़ा सवाल आपने उठाया था और मैडम ने भी बताया सुनीता दिबल जी ने कि समाज की मानशिक्ता कैसे आई है तो मैं इसमें बताना चाहूंगा आपको दो मिनिटा समय जरूर दीजेगा इन लोगों में यह जो लोग आपराधिक जो प्रवर्ति रखते हैं लोग यह वही काम करते हैं ऐसे ठीक है ना इन लोगों के अंदर इतनी हिम् लग गया है एक तो इनके दिमाग से तो पुलिस का डर खतम हो चुका है रहाना में दूसरा इनको यह लगता है कि सरकार पुलिस अब कितने सारे केसिस पिछले तीन-चार साल में हो चुके हैं जिसको हाई कोड तक भी सो मोटो लेती है और कितने केसिस इस मंच पे आकर हम भ हिम्मत यहां से आती है जब इनको यह दिखता है कि पुलिस भी और जो हमारी सरकार है यह बहुत सारे कई आपराधिक मामलों के अंदर मिली भगत रही है इनकी यह हमें भी बचा लेंगे इनकी हिम्मत ऐसे बढ़ जाती है और देखिए अगर आप एक खुद बात सोचके द सलते उस एक केस का तो निप्टा रहा हुआ लेकिन उसके बाद सरकार तक्टा पलट हुए सब कुछ हुआ लेकिन उसके बाद जो है अब हर्याना के अंदर का गरम बात करें अभी पिछले महीने तो हमने यह बात डिसकस की ती अभी जी कि हराना इस कैपिटल ऑग रेपस इ कि जो लोग डिबेट देख रहे हैं कि आप उनके आपों में डाल कर यह क्या पाएंगे कि आप सुरक्षित हैं शायद आप नहीं कह पाई और यह सरकार की बाते बहुत आसानी से बताता है कि सरकार कितनी सुरक्षित हैं लोगों को लेकर कितना दावा कर सकती है क्योंकि अभी शेक जी देखिए मैं ये कहती हूं कि सरकार जो है उनकी पूरी कोशिश है कि हमारी बेटिया महफूज रहें और हमारे जो महिलाएं हैं हमारी बेटिया हैं वो सुरक्षित हैं सरकार में ऐसी बात नहीं है लेकिन जो आज की जो मैं ये चाहती हूं कि जो आज की सवाल पाएं आप यह देखिए कि उन जो पानिपत के जो दो दरिंदे हैं उन्हों ने उस बेटी का मर्डर कर दिया मर्डर करने के बाद उनकों फांसी की सजा तै थी ठीकिन उसके बाद लाश के साथ भी अगर वो रेप कर रहे हैं तो आप इस बात में बार बार सोचने की क्या हुआ था पीड़ता ने को माल बताया आपको कुछ पता चला हसक लिए तो बहुत गलत बात है यह तरह की कोई बार ए part सब्सक्राइबर अगर वो इस बात पर अगर मुंश्कुराती है तो ये समयदन हिंता की हद है valHome महिला होने के बाद आप लोगों से दावा नहीं कर पारी है आखो मैं आग बिला कि एसे पी महोदेया हस रही है बात तो एक है ठीक है कुसम जी टिपड़ी आपके अबिशेक जी आज ये इतनी शरम नाग घटनाएं जो हो रही है दो हचार अठारा का अभी साल शुरू हुआ है पंदरा दिन बिते हैं और इस पंदरा दिनों के अंदर अंदर 48 घंटे तो यही जो घटनाएं चार घटनाएं की अभी आप बात कर रहे हो पांचवी घटना भ है कानून विवस्ता दुरुस्त नहीं है कहीं पर भी कानून का जो डर है आज जो यह दरिंदों की बात करी जा रही है तो सबसे बड़ी बात अगर कही जाए तो कानून का डर जो खोफ होता था वो आज पूरी तरह से खतम हो चुका है आज कोई भी जो इस तरह की दरिंद चुका है आज परदेश के जो हाला तीन साल हो चुके हैं बीजेपी सरकार को बने हुए तीन सालों में तीन बार ये सरकार जो है वो परदेश को जला चुकी है और आए दिन इस तरह के जो मुद्दे उठ रहे हैं ये पंदरा से लेकर के आज आप अगर आकड़ों की भी मैं बात करूं तो पंदरा में भी सबसे बड़ा रेपिस्ट हर्याणाप्रदेश को कहा गया था और nó सबसे बड़े जर्गों करते हैं कि 2018 के शुरू होते के साथ ही आज सभसे बड़ी बड़ी जो कि घटनाए हो रही है आज इसको एक रेपिस्ट हब के नाम से जाना जा रहा है हर्याना परदेश को इससे ज़्यादा शरमनाक बात और कोई नहीं हो सकती हर्याना परदेश के लिए और मुख्या मंतरी साब को मैं कहती हूँ ने तिक्ता के अधार पर उन्हें इस पद को त्याग देना चाहिए हमा के हालात जो दिखाई दे रहे हैं क्योंकि केंदर में सरकार है बीजेपी की परदेशों में सरकार है बीजेपी की उसके बाप जूद भी इस तरह की घटनाओं का होना बहुत ही शरमनाक घटनाए हैं ये और आज हम अपनी बेहन बेटियों को जब वो जब तक हमारी बेहन घर नहीं आ जाती. तब तक माँ बाब के दिल कामते हैं. और वो ये सोचने पर मजबूर हैं कि हम इस सरकार का क्या करें? अब इस सरकार को तीन साल बीच चुके हैं, उसके बाब जूद भी सरकार की आखे नहीं खुल रही है. हैं सरकार अभी भी सो रही है उसके बाद जूद सरकार खट्टर साहाब अपनी पीठ थप थपाने का काम गरते हैं कि हम ने आरोपियों और पकड़ करके किया क्या तीन साल पहले भी अगर 6 मिले पहले इस तरह कटी का केस उठाए जाए तो उसके उसमें क्या हुआ भी सबसे बड़ा मामला था हिसार में जब लड़की के पिता ने आत्म हत्या कर लिए उसके बात पुशासन जागा और आरोपियों को 15 दिन बात गिरफतार करता है पुलिस पुशासन पे सवाल उठा रहे हैं यह बात गलत है यह बात सही है कि पुलिस वाकई में अपनी सब्सक्राइब के साथ हुई है बड़ी सरम की बात है इसके अंदर कोई भी सरकार हो उसका कोई यह नहीं कह सकती भाई यह जो है कुछ नहीं रहा जैसे किसी मिनिस्टर का भी एक कि दूसरे टीवी चैनल पर मैं सुन रहा था सवे दिन ही बयान था तो हरियाना नेशनल यह कितनी एफिसेंट पुलिस है फिर सवाल यह है कि जो एसपी लगाए जाते हैं उनके वो मेरिट के आदार पर नहीं लगते हैं अब हमारे टाइम पर जब हीनियस क्राइम दस साल या उससे ज़्यादा उमर कैद या फांशी की सजाद वाले क्राइम होते थे तो डीज बाद में डीजीपी भी आ गए थे तो मौके पर जाते थे अब देखो यह कितने डीएसपी, कितने एसपी मौके पर गए हैं, कितनी इन्होंने केश डारिया लिखी हैं, क्या इन्होंने एक्शन लिया हैं, यह तो अपड़ गाडियों में गुमते रहते हैं, जंडी लगा अब यह खुद अपनी डीवटी नहीं देते तो नीचे वाले क्या डीवटी देंगे, लिशे गटिया कोई बात नहीं हो सकती, पुलिस अगर अपनी डीवटी ठीक दे, और सरकार की मनसा हो कि अच्छे अधिकारी जिनका लाइड ओर्डर में, यानि स्टेट में नाम हो, कि ये अब हमारे टाइम पर मुझे जहां भी लाइड और बदल जाती थी भीजते थे, बिलकुल, बिलकुल एक्षन लेना चाहिए, और सरकार अगर एक्षन नहीं लेती है तो इस पात का दावा भी नहीं करना चाहिए सरकार को कि हम आपकी सरक्षा देंगे, अगर आप पह्मी में किसी को नहीं डाल सकते, और आपके पास आँगा, आपसे समझूंगा समाजी कारिकरता कि भूमिका में कितना मुश्किल है उन परिवारों को इन तमाम दर्द से निकल पाना, इन तकलीफों से निकल पाना, जिस तकलीफों में, आप सरकात डाल रही है, या जरूर चाहूंगी आज यहां पे कहना, कि वो चीकती चिलाती रही, छोड़ दो, मत करो, दोराती रही, ईश्वर अल्ला गौड का वास्ता दिलाती रही, घरों की आबरूं के बारे में बताती रही, लेकिन वो मृत प्राय हो चुके इंसान थे, उन पे बरबरता सवार थी, बारे में आप क्या कहेंगे, पहले यह कहा जाता था, पहले जितनी भी इंटरनाशनल लेवल पे रिसर्च होई हैं, रेपिस्स को लेकर, उसमें कहा जाता था, कि जो रेप करना चाहता है, उसमें सेक्शल अरॉजल इतना है, और वो कपड़ों को देखके, सुंदर्ता को द इस कविता को सुनाते हुए, अपनी बात को रखते हुए, जाहिर से बात है कि हर किसी का कनेक्शन होता है, व्यक्ती से व्यक्ती का, लेकिन अब सुनिये, एक ऐसे महिला का, जिनके पास पात बहुत है, लेकिन मुस्कुराहर देखिए, रेप जैसी घटना पे जब रिपोर इस बात की सविक्ती का भागरिया प्रयास निभक बताया हुए या उचिंद डव दिकाया हुए? लेकिन आधी ही ना S.E.P. S.E.P. Pooja Dabla कि देखिए मुझे लगता है कि पूरी बात को अगर सारा पूरा सिरफ एक छोटा सा वो दिखा देना भर जो है पूरी पूरा उसको दिखाना चाहिए थोड़ा सा जिससे उसके बारे में और ऐसा हां और ऐसा कोई ऐसा नहीं लग रहा है कि वो कहीं कोई क्योंकि बात तो उनके प्रेस पर एटिकूट नहीं देखा अपने देखिए ऐसा जो यह तोमर साब ज्यादा अच्छे से बता पाएंगे क्योंकि पुलिस में रहे हैं वो और वो पुलिस अदिकारी है तो मैं ऐसा एक्सप्रेशन कुछ भी दिखाए नहीं दिया जिससे वो यह क्या जाए क लेकिन पूरा जब तक यह ना पता लगाए कि इसके किस बारे मीं बात हो रही थी किता नहीं है तो मर साब सुनिता दुगल जी क्या यहीं कशूर है कि हम समझी नहीं पाते कि समाज में क्या चल रहा है एक बार फिर से सुनि उन्होंने क्या कुछ का कॉस्वज में आएगा रिपोर्टर ने सवाल पूचा कि क्या कुछ आपको वहां पर मिला क्या आपको कुछ पीड़िता ने बताया जवाब था मैं वहां पर थी नहीं और फिर उसके बाद की आवाज सुनियेगा फिर से सुनिया अमला ये है कि वो अपने घर वापस आ रही थी, माबाप के पास शाइद फैक्टरी गई थी वहां से वो घर की तरफ आ रही थी तो जो एक लड़का है उसका जानकर वो उसको मिला है उसने अपने फोन करके कोई ओटो चलाता है उसका दोस्त उसी लड़के का उसने उसको ठाके कहीं मवई की तरफ लेके गए हैं वहां एक कमरे में रखा है और फिर सुबा जो है वो उस लड़की को जब छोड़ने आ रहे थे तो वो उसने शोर मचा दिया तो माबाप को देखके उसने शोर मचा ले हैं माबाप भी उसके डूढने निकले हुए थे तो इस तरह से मिल गए एक लड़का जिसमें हम गिरफतार कर चुके हैं सुनीता दुगल जी ये इसके पहले क्या हिस्सा था जो आप कह रहे थी पूरा सुनवा यह मने आपको पूरा भी सुनवा दिया इनको सारी जनकारी थी लेकिन जब रिपोर्टर ने सवाल पूछा कि वहां पे और क क्या क्या हुआ था तुनों ने कहा हसते हुए कि मैं महापर थी नहीं आप इस बयान को अगर बचाएंगी तो इसका मतलब यह कि ना तो आप आंकों में आग डाल कि यह दावा कर पाई कि मैला इस रक्षेत हैं और फिर उनसे यह कह पा रही हैं कि हम आपके पक्ष में वारदात हुई हैं उसमें आरोपियों को जिस तरह से उन्होंने बताया कि गिरफतार भी किया गया है और जो इससे पहले भी पानीपत की वारदात हुई है उसमें भी गिरफतार किया गया है मुझे लगता है कि हमें हमें एक मीडिया को बड़े रिस्पॉंसिबल तरीके से जो मांसिक्ता आज खराब हो रही है कि इनसान की उसके तरफ जैसे कि सुलक्षन जी ने बहुत सुंदर बात कही हमें हमें समाधान निकालना है और हम अगर ये कोशिश में रहेंगे कि हम किस्तर से सरकार को गेरने की कोशिश करें तो देखिए सरकार इस बात के लिए कहीं आज समाज जिसनले से विक्रत मांसेक्ता हो रही है, उसके लिए हम सब यहाँ पर जो है अपने अपने field के expert हैं कि इसका समाधान क्या निकाला जा सकता है कि इसके हम solution क्या निकाल सकते हैं, हम यहाँ पर बैठको एक कोई वार्दात होती है उसके उपर हम debate करते हैं उसके बाद सब अपने घर चले जाते हैं लेकिन उसका हमें सोलूशन क्या निकला उसका एक कंक्रीट जो हमारा समाधान है वो क्या निकला अगर हम थोड़ा सा भी इस तरह बढ़ेंगे अभी शेख जी मुझे लगता है तो आपको जो है सभी हमारे जितनी भी जनता है वो ज् बातला कर देना चाहिए मसला यह है कि 24 घंटे के बीतर एक के बाद एक लगातार बलतकार की घटना आती है हम आपकी इस बात से बिलकुल भी सहमत नहीं है कि आप यह कहें कि सरकार सब कुछ कर रही है इंसानों की मनसिक्ता ही खराब है पुलिस में भी शिकायत है जिससे लगातार बड़ी बात जारी है बने रही है खबरे भी तक के साथ बरक के बाद एक बार फिर से अब से भी कह स्वागत है आप देखरें बड़ी बात और बड़ी बात पर उन हैवानों पर बात जो हर याड़ा को जंगल राज में तब्दील करना चाहते हैं उससे भी बड़ी बात हर याड़ा में उन विपक्ष की पार्टियों पे जो सब कुछ देखते हुए सिर्फ टीबी डिबेट में हंगामा बोलती है जो सिर्फ टीबी डिबेट में अपनी बात रखना जानती है इसलिए सवाल उन से भी पूछा जाना चाहिए और सवाल पार्टी अपना केंडल मार्च निकाल रही है यमना नगर डिस्टिक में लेकिन अहम हम भी अपना पूरी तरह से दाइतिव निभा रहे हैं लेकिन मैं एक चीज आपने इस सब कुछ उनी के हाथ में हैं शाषन और प्रशाषन को चलाने वाले वही हैं बाब यूद उसके तो सबसे बड़ा मुद्दा तो मेरी ख्याल से यही है कि या तो सरकार को उनके उपर वरोसा नहीं है कि वो इस लाइक है या नहीं है लेकिन उसके बाप जूद आए दिन हर एक का आप अख़वारों में देख लीजिए मीडिया के माध्यम से देख लीजिए आए दिन किसी के पास जाती है तब तक उस फाइल को सम्हालने वाला जो है वो दूसरी सीट पर चला जाता है तो यह बहुत बड़ा एक आज जो सरकार के उपर जो आरोप लग रहे हैं यह चोटे आरोप नहीं है और जो बेटियों की बात पूरे तीन साल में पानी पत्में लाखों क कि प्रोडों रुपे खर्च करके यह बात कही गई थी बड़ी बात कर रहे थे तीवी स्क्रीन पे जो तस्वीरे देखने आप उसको देखे आप लोग राजनितिक पार्टी हैं आप लोगों कुछ चंदा मिलता है आप लोगों को फण मिलता है पार्टियों में ब्रस्टा आप विशाया आप मिल सकते हैं बात रख सकती है इसमें भी आप लेट लेकिन हमारा प्रसेस में है हम लोग ऐसा नहीं है कि अगर harass लोगों ने डिबेत साहा दिन अगर अगर हमारा ज चुप करके बैटी हुई है आज हर तरह से हमारी पार्टी पूरी आवाज उठा रही है लेकिन जो चीज जो मुद्दे जो मैं बात आपने मेरे को बीच में छोड़ दी रोक दिया था मैं उस बात के उपर अमल कर दुगल जी का जरूर कहना चाहूंगी क्योंकि हम महिलाएं ह हैं क्योंकि जो हमारी एक यही बात हो रही थी कि हमारे लिए बहुत ही समवेदन शील मुद्दा है क्योंकि हमारी भी बेटियां है यह नहीं है कि हम दूसरी बेटियों के लिए बात करें हैं या हम सरकार को बात करें हैं लेकिन हमारी भी बेटिये हैं हमें भी धर है जब हम पतिशाशन लागू कर दीजिए मुख्या मंतरी साहब अगर ये सोचते हैं कि मैं इस सरकार को नहीं चला सकता तो उन्हें क्योंकि आपने एक मेवाद की भी जो डिंगर हेडी की एक घटना हुई थी उसमें भी मुख्या मंतरी साहब ने ये कहा था कि ऐसी चोटी मोटी घटन सत्ता में बारी-बारी से आप लोग अनंद भोग रहे हैं और दरसल जिस हर्याडा की तस्बीर पे हम चर्चा करते हुए नजर आ रहे हैं ये आप सब ने ही तयार किया है हर्याडा जब से बना है और आज तक केतिहास में इस बात से मुकर नहीं सकते ये अच्छी बात है कि कॉंग्रेस में ये घटनाए कम थी बीजेपी में घटनाए बढ़ गई लेकिन धर्मीर जी दो बच्चियों या महिलाओं के साथ प्रत दिन आपकी सरकार में भी बलतकार होता था प्रत दिन जो अब आकड़ा तीन हो गया है दिखे ये मामला जैसे की जुनीता जी ने कहा क की समाजिक तो है ही है लेकिन सरकारों की कमियों के कारण भी ये चलता है हम तो कह रहा हूं हम अपनी कमी से परेहटते नहीं आपकी पैनल के ऊपर दो महीने पहले जीजिन उकलाना वाला केस हुआ था मैं ये बत बोल कर गया था आपको याद होगा लेकिन इसके अलावा जो तो इस पूरे मुद्दे को दो प्रांग दे स्ट्रेटजी के तहत हम इसको एक आंदोलन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, एक आंदोलन तो ऐसा चलेगा, इस आंदोलन का आप सुनिए पहले, आंदोलन का एक पक्षी ये रहेगा कि क्या क्मिया चल रही है, क्यों ये हो रहा है और कैसे लोगों के अंदर इतनी हिम्मत बढ़ रही है दूसरा पक्षिये होगा उस आंदुलन को सामाजिक जो मानसिक्ता जो विकृत हो रही है उसके उत्थान के लिए किया जाएगा तो यह डबल प्रॉंग चलेगा इसके अंदर अब देखिए कि हम क्योंकि सरकार में नही करेंगे हम सिरफ यह नहीं है कि भाजबा के उसमें क्या हुआ यह किस केस में क्या हुआ आज इसको भाजबा और कॉंग्रेस को देखने का वो नहीं है कि विकृत सामानसिक्ता को उपर कैसे किया जाए ठीक है बिलकुल हुड़ा साब को यह कहना पड़ा था ताथकाली कि मुझे मालूम है कि दूद के दूले नहीं है आपकी सरकार भी दूद के दूली नहीं है तो आप जाहिड सी बात है कि किसी एक पार्टी को गहरेंगे नहीं मैंने अब लेकिन जिस हर्याड़ा के लिए भी कुछ ऐसे काम किये हैं जिससे लोग आज भी याद रखते हैं और आज भी आप मिलाकर बात नहीं कर सकते हैं यह बिलकुल सही बात है लेकिन इसके पीछे का जो कारण है मैं समय जाते हैं जब भी समय मिल पाता है तो वहां पर आप ये देखने को मिलता है कि छोटी चोटी बच्चियां जो 6 साल से लेके 9 साल की बच्ची उनका वो अपने घरो में सुरक्षित नहीं है आदे से जादा टाइम आदी लड़कियां चोटी बच्चियां आके रोती ह कि मैम हमारा कोई परोसी माम ये का बेटा या रिष्तेदार आखि उनके साथ ये काम कर रहा है और उनको समझाया जाता है मतलब बच्चपन से 6-7 जाल की बच्ची को ये तूने किसी को बताना नहीं है तो आपको उनको ये बताना पड़ता कि नहीं बेटा अगर आपके साथ अगर आपके घर पे नहीं सुन रहा तो आप आके अपनी मैम को बताईए क्यूंकि पहले ये घरों पे आज अगर किसी के घर पे ये चीज हो रहे है तो वो रो चिला रहा है उसके पडोसी रो चिला रहे है तब आगे आ रहे है लेकिन जब तक कोई खुद अपने पॉसन पाच निकाले गए या चोटे और मुझे कहीं पर लगता है कि दुगल जी की बात से मैं जगा सेहमत हूं कि जहां पर आपने ये बात कही कि मुद्दे जो है वो आगे सरकारों से आगे उठके आने चाहिए उनको मानसिक्ता से लेके बेरोजगारी से लेके नशा खोरी से ल अगर ये केस आपको लगता है कि बीजेपी कॉंग्रेस का नहीं समाच का है लेकिन किसी महिला को किसी बेटी को सरयाम वहां से उठा लिया जाता है फ़रीदाबाद जैसे अच्छे शेहर से किड्नैपिंग कर ली जाती है यह लान अड़े टूट रहा या नहीं टूट रहा है नहीं देखिए ऐसा है कि जो वार्दाते हुई है हर वार्दात में कोई उसके पीछे की एक अलग जिसको हम कहेंगे कि अलग ही उसका तथ्य है क्योंकि जैसे कि अभी इसमें बताया गया कि जो इक वो बच्ची का मामला है उसमें जो दो लोग हैं जिसमें पकड़ा भी गया फरीदाबाद की बात कर रहे हैं इसकारपियों से किट्नैपिंग हो जाती है मैडम जबाब आप सभी ट्रेक्ट पर आईए जिसमें कि आपने वो एसीपी की बाइट भी दिखाई मैं उ इस बात को माना है कि बच्ची का जो दोस्त था उसने उसको फोन किया और उसके बाद बच्ची जो है वो उसके साथ गई लेकिन वहाँ पर अगर उसके साथ जाने के बाद गलत अगर कुछ हरकत होती है तो उसमें से उन्होंने बताए कि एको गिरफतार भी कर लिया गया है देखिए मैं फिर वही बात कर रहे हूं कि ये वारदातें जो है इसमें जो सबसे संजीदगी आपकाइश के सामने राजी टीजुआः ने पी पुलिस को बचारी यह भी एक चेहरा है पार्टीयों का अभीशीक इसमें प्रदेश के मुख्या के जवाब दे जरूरी है इसमें कोई भी ये बात से मना नहीं कर रहा हुआ देश का मुख्या या प्रदेश का मुख्या है अगर उसके अधीन सारी चीज़ें हैं और कुछ गलत है और सही नहीं हो रहा है तो उन्हें एक्षन और रादर इमिजेट आक्षन लेने की जरूरत है इस बात से कोई नहीं मुकर रहा लेकिन जितना भी विकृत माल सुटा है अभी आपने राजीव चोंकी घटना जो अभी आप बता रहे थे वहां पर जो चोंकी है वो केवल सो किलो मीटर की दूरी पर है सो मीटर की दूरी पे है सोरी लेकिन उसके बाब जुद भी पुलिस प्रशाशन को अगर इस चीज़ का डर हो कि हमारे उपर कोई एक्षन तब वो भाग के जाती हैं तो वहां पर पुलिस प्रशाशन भी आज तो पूरे हर्याना में ढूल मूल हैं लेकिन आज हर्याना परदेश के जो हालात बस से बत्तर हैं अगर मुख्या मंतरी साब गाये गीता और सरस्वती से बाहर निकलेंगे तब जाकर के बेटियों की आज अगर वो गव रक्षा दल बनाते हैं तो कन्या रक्षा दल क्यों नहीं बनाते क्यों आज बेटियों की शुरक्षा की बात नहीं करते आज मुख्या मंतरी जी के कहने की अनुसार लोगों ने उनकी बात पर अमल किया बेटियों को बचाने का काम किया लेकिन जो बेट पर पैसे की बर्बादी हो रही है, सब कुछ हो रहा है, गीता का पाट पढ़ाया जा रहा है, लेकिन उस क्रिशन जी के उपर चर्चा नहीं होती, जिस क्रिशन जी ने द्रोपदी को बचाने का काम किया था, आज वैसे क्रिशन जी पैदा होने चाहिए, मुख्या मंत्री को भी सोचना चाहिए, कि आज के समय में अगर वो परदेश के मुख्या है, तो एक किसम से वो क्रिशन है, उन्हें भी बेहन बेटियों की, बच्चियों की उसरक्षा के लिए क्रिशन बनना पड़ेगा, आज आए दिन चीर हरन हो रहा है, हर तीन घंटे के बाद एक रेट करना चाहते हैं, हाँ, मैं यह कह रहा था, यहां राजनीती की बात करके हम इस सारे मुद्धे को और खराब कर रहे हैं, हमें यह सोचना चाहिए, कि इसको कैसे जो है, सुदार आ जाए, मान सिकता कैसे चाहिए हो, उसके लिए मेरी एक सेजेशन है, कि एक सबजेक्ट होना चाहिए, moral values का, nationalism का, देश प्यार का, हर स्कूल के अंदर होना चाहिए, बाबाप की यह duty है, कि वो अपने बच्चों में संस्कार डाले, तीसरा यह है, कि जो पुलिश अधिकारी, यह देखे हैं, कि इतनी heinious crime हुआ, तो कौन मौके पर पहुँचा, अगर senior officers मौके पर नही पहुच है, जिनकी duty थी, तो उनके खलाफ सक्त action होना चाहिए, यह suspend किया जाना चाहिए, उनको जो भी SP है, जिनके जिले में यह गटना है, तब जाके जो है, इनको डर होगा, भै होगा नीचे बालों को, एक SHो को suspend कर देंगे, उससे तो कोई असर नहीं होना, जुम्मेबा करना होगा कि पुलिस वाले अपनी duty मांदारी से तया दिल से, और अब देखियो, response time दो गंटे तक उस लटकी को नीपकट किसके फरीदाबाद की को, उसके पास phone भी था, आज के time पर नहीं ट्रेस कर सके कि उसके location कहा है, तो इससे बड़ी जो ना फर्माई, इससे बड़ी कोता ही मिल नहीं सकती है. दो गंटे तक जो वारदात होती रही और उसमें उसको track नहीं कर पाया, तो उसका उनको जो है, खामियाजा भुगतना पड़ेगा, और वहां से जो है, उनका तुरत वहां ते तबादला होगा है, लेकिन इसके इलावा, इसके इलावा एक्शन, इसके इलावा जो एरिया क मंतीस, उनके खिलाव भी एक्शन होगा, मुझे इस बात का पूरा भरोसा है, तो टो टो तबातला क्या कोई एक्षेन है देखिए आराम से प्यार से या प्रपोज कर देना प्यार से की सहाब आप यहार रह नहीं सकते आप चले जाएए कर अभी शेक जी सुनिये जो हर एरिया जो है वह हमारे तोमर साब बहुत अच्छी तर से जानते हैं इस बात को यह बहुत यह में वह इर्रस्पॉंसिबल जो है वहां का साबित हुआ है उसके खिलाफ सक्त एक्षिन जरूर होना चाहिए और क्योंकि जो सीनियर ओफिसर हैं उनकी भी रिस्पॉंसिविल्टी बनती है वो टाइम बिंग उनको ट्रांसफर किया गया है आगे सरकार जो है वह वह इंक्व लिन होती तो जब तक सीनियर अधिकारी अपनी ठीक ने देंगे नीचे वाले भी देंगे उनको कितने हैं बदलते रहो सपेंड करते रहो उसका कोई लाब नहीं होगा इसमें तो इस सारे चीजों को लेकर सरकार के अंदर समवेधना होनी चाहिए बहुत जरूरी हमारे यह कि सरकार के मुख्यमंत्री जी का मैं एक बयान आपको बताऊंगा तो आपके परों तले जमीन निकल जाएगी मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली और दूसरी प्रेस कॉंफरेंस में बोलते हैं मैं कोड करके बोल रहा हूं यह वीडियो पे भी आपके चैनल पे भी है इस दे पानते नहीं अब छोड़ देते हैं दूसरी बात में लेकर आता हूं कि तोमर साब ने अभी बताया कि लेकिन आज के मामले के अंदर इतनी इतनी गुंडागरदी और इतनी भयानक गुंडागरदी आस तक कभी नहीं थी नहीं पुदे लिखे हो रहे संव थी यदि मैं मैंaw रिखना जितना भी पुलिस की जो कंपलिसिटी आती है या लैक्सिटी आती है वह क्यों आ रही है कि इसकी बैकिंग के ऊपर इतने बड़े अधिकारी इतने अराम से इन चीजों को ले लेते हैं यह क्यों हो रहा है मतलब तोमर अंकले अभी यह बताया कि छोटे ऑफिसर जो है वो इस जो कुछ और उसे होने दीजे किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं है अगर नैतिकता और समाज की जिम्मेदारी है तो सब पाटी इलक्शन स्टाइम पर इसको एज मुद्दा लेके जाएंगे और रही बात जहां पर मेंटल को लेकर है या समाज में बदलाव लाने को लेकर या ऐसे रिपेस जो की मेंटली साइकोपैट्स हैं दे साइकोपैट्स उनको आम इंसान नहीं आप कह सकते हो उनको कैसे इंप्रूव करने इसके ओपर कोई बात नहीं करेंगा जो हमारी विधान सबा जो है उसके अंदर जो मध्या परदेश की तरज के ओपर वो बिल लेकर आया जाए जिसमें नावालिक बच्चियों के साथ अगर इस तरह की घटना होती है तो उसको फांसी की सजा मेंडेटरी होनी चाहिए बिलकुल लेकिन बड़ी बात यह है कि कॉंग्रेस के प्रवक्ता सब कुछ स्विकार कर लेते हैं क्योंकि सब्ता उनके हाथ से चिन चुकी है बीजेपी की प्रवक्ता सब कुछ आसानी से इस विकार नहीं कर पाएंगी क्योंकि सब्ता उनके हाथ में है हाँ वो इस बात को अगर आप और एक्शन दिखाएं तो लोगों को पसंद आएगा कोशिश कर ये महिलाओं के मुद्दे पर कम से कम कोई समझाओता ना हो मस्कार अगर एक्शन दिखाएं तो लोगों कोई समझाओता ना हो